Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. उम्मीद करती हूँ आप सब एकदम ठीक है। दोस्तों, हम आपके लिए SSC GD Constable की ब्रह्मास्त्र सीरीज लेकर आए हुए हैं। इस सीरीज में हम आपके साथ जी हिंदी के 2500 प्लस क्वेश्चन की तैयारी करेंगे। आज हम आपके साथ तीन शिफ्ट के प्रीवियस पेपर क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं पहले अपनी शिफ्ट फर्स्ट के एमसीक्यू की तरफ। जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना न भूलें। साथ ही पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर विजिट कर सकते हैं। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो जल्दी से फटाफट वीडियो को शेयर कर दो और लाइक का बटन दबा दो। फिर हम अपने आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, मुर्गियों के दौड़ने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। तो बताइए कैसी सुनाई दे रही थी? जल्दी से कमेंट करके बताइए। वेरी गुड। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, किड़ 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 की। आगे बढ़ते हैं। मुहावरे का सही अर्थ बताना है। मुहावरा कौन सा है? कलेजे का टुकड़ा। बताइए कलेजे का टुकड़ा कैसा होता है? आपके पास ऑप्शन चार दे रखे हैं, अत्यधिक दुख, असहनीय पीड़ा, अत्यधिक प्रिय, मन में बेचैनी। बताइए कलेजे का टुकड़ा क्या हुआ? वेरी गुड। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, अत्यधिक प्रिय। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान भरना है हमें। इस खालिस्तान ठीक बारह बजे हैं। तो बताइए क्या आएगा खालिस्तान में? वेरी गुड, इस समय ठीक बारह बजे हैं। आगे बढ़ते हैं। गोचर, गोचर का विलोम शब्द चुने। बताइए। वेरी गुड, ऑप्शन थ्री अगोचर। आगे बढ़ते हैं। अर्वाचीन, बताइए क्या होगा इसका विलोम शब्द अर्वाचीन का? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री प्राचीन। आगे देखते हैं। कौन से भाग में त्रुटि हमें ये बताना है। दिल्ली की जामा मस्जिद विश्व ऐतिहासिक धरोहर में सम्मिलित हुए हैं। कोई त्रुटि नहीं है या है तो कौन से भाग में है वो हमें बताना है।
तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन थ्री और भाग भी थ्री है। हुए है नहीं है, हुई है। यहाँ पर इस भाग में त्रुटि है। आगे बढ़ते हैं। वह जिसकी दृष्टि दूर तक जाए उसके लिए एक शब्द बताइए। वह जिसकी दृष्टि दूर तक जाए, क्या बोलेंगे उसको कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी, दूरदर्शन। और दूर की सोचने वाले को बोलेंगे दूरदर्शी। ठीक है, आगे समझ में आगे बढ़ते हैं। पट्टी पढ़ाना मुहावरे का सही अर्थ बताओ। ये तो काफी सुना होगा तुमने, पट्टी पढ़ाई होगी तुम्हें किसी ने, पट्टी पढ़ाना बताइए। तो इसका मतलब है ऑप्शन फोर वेरी गुड, बुरी सलाह देना, पट्टी पढ़ाना बुरी सलाह देना। आगे बढ़ते हैं। रोगी को सेब काट कर खिलाओ, तो बताइए इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, इसमें किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, ये एकदम ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रमोद का पर्यायवाची क्या है बताइए। तो प्रमोद का क्या होगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर हर्ष। आगे बढ़ते हैं। सभी साथियों व विद्यार्थियों से अनुरोध है कि आप सभी अपने फ़ोन में Naukri Aspirant टीम के ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर सेव कर लें और आप अपना नाम, अपने राज्य का नाम, आप किस गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ये सभी डिटेल लिखकर हमारे पास व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें, जिससे हम यह जान पाएंगे कि आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और हम आपको आपके एग्ज़ाम से संबंधित पीडीएफ और स्टडी नोट्स सीधे आपके पास व्हाट्सएप मैसेज के द्वारा भेज सकें। हमारा ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है eight nine three zero two one double three two five. Phone number save करना ना भूलें। आगे बढ़ते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारी वेबसाइट W W W dot Naukri aspirant dot com पर विजिट कर सकते हैं। यह हमारी वेबसाइट का लोगो है। गूगल पर आप सर्च करेंगे Naukri Aspirant के नाम से, आपको ये दिख जाएगा। यहाँ पर आप upcoming exam, for example C G L, G D, H TET, C TET, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट के एम सी क्यू और क्यूज़, एम सी क्यू सभी कुछ मिल जाएंगे। यहाँ से आप स्टेट वाइज एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए चारों में से कौन सा शब्द एकदम सही है?
तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी, शुद्धिकरण। आगे बढ़ते हैं। चोर सेंध मारते हुए पकड़ा गया, तो बताइए क्या होगा सही इसका? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, चोर सेंध लगाते पकड़ा गया, ऑप्शन ए आएगा। आगे बढ़ते हैं। कौन से भाग में त्रुटि है हमें वो बतानी है। काशी के विद्वानों का कहना है या कोई त्रुटि नहीं है, बताइए कौन से भाग में त्रुटि है? तो हमारा सही जवाब क्या आएगा बताइए कमेंट करके। ऑप्शन बी या टू फोर, यानी कोई त्रुटि नहीं है इसमें। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, बताइए चारों में से कौन सा शब्द एकदम ठीक है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर शशि। आगे बढ़ते हैं। तलवार का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो हमारा सही जवाब है तलवार का है ऑप्शन बी खड़ग। आगे देखते हैं। मेरी शंकाओं का निराकरण हो जाना चाहिए, तो बताइए निराकरण की जगह क्या आएगा इसकी जगह? इसका पर्यायवाची शब्द क्या है चारों में से? ये काफी बार आ चुका है निराकरण शब्द। तो निराकरण का मतलब होता है ऑप्शन बी समाधान, यानी मेरी शंकाओं का समाधान हो जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। जो पहले रहा हो वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, बताइए क्या होगा? जो पहले रहा हो, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर भूतपूर्व। आगे बढ़ते हैं। जो देवताओं के योग्य हो उसके लिए एक शब्द बताइए, जो देवताओं के लिए योग्य हो। हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री दिव्य। आगे देखते हैं। रिक्त स्थान भरना है हमें। उनकी खालिस्तान भी उनके साथ आई है, तो क्या आई है, क्या बोलेंगे? पत्नी, महिला, स्त्री, नारी। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, उनकी पत्नी भी उनके साथ आई है। आगे बढ़ते हैं। कौन से भाग में त्रुटि है? इस पुस्तक का यह नौवां संस्करण है, बताइए कौन से भाग में है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी संस्करण। ये ऐसे नहीं आएगा, आधा से आएगा।
नहीं, ऐसे भी नहीं आएगा, अलग आएगा ये, लेकिन ये गलत है। चलिए गद्यांश पढ़ते हैं हम अपना। हो सकता है आप सोचते हो कि जैसे आपके बाबा ने जिंदगी खालिस्तान, वैसे ही आपके बाप ने, और शायद वैसे ही आप भी। खाने पहनने की वही ढंग, खाने पहनने का वही ढंग, वही पूजा खालिस्तान, वही अपने देवी देवता, वही खालिस्तान रिश्ते, वही आचार खालिस्तान, वही अपने खालिस्तान, वही उमंग उमंगे और मन में दुमड़ती हुई वही पीड़ाई। तो पहले देखते हैं अपनी फर्स्ट लाइन। हो सकता है आप सोचते हो कि जैसे आपके बाबा ने, यहाँ पर बाबा का मतलब है आपके दादाजी ने, जिंदगी खालिस्तान, तो जिंदगी क्या, जिंदगी के साथ क्या आएगा देखते हैं। बिताई, छोड़ी, निभाई, काटी। तो कौन सा जवाब आएगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, जैसी जिंदगी आपने बाबा ने बिताई, आपके बाबा ने बिताई, यहाँ पर बिताई, वैसे ही आपके बाप ने, और शायद वैसे ही आप भी। खाने पहनने का वही ढंग, वही पूजा। पूजा के बाद क्या आएगा देखते हैं। प्रणाम, पाठ, भजन, कीर्तन। तो पूजा के साथ क्या लगता है कमेंट करके बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, वही पूजा पाठ। आगे देखते हैं, वही पूजा पाठ, वही अपने देवी देवता, वही खालिस्तान रिश्ते। तो रिश्ते के साथ क्या वर्ड जुड़ता है? नाते, संबंध, परिवार, घर। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन है रिश्ते के साथ नाते जोड़ते हैं। वही नाते रिश्ते, वही आचार। आचार के साथ कौन सा वर्ड जुड़ता है? संस्कार, विचार, व्यवहार, उपचार। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी आचार, वही आचार विचार। वही अपने, अपने के साथ कौन सा वर्ड जुड़ गया देखते हैं। वही अपने, सबके, दूसरे, पराये, उनके। तो हमारा सही जवाब है अपने के साथ जुड़ेगा ऑप्शन थ्री, वही अपने पराये। चलिए एक बार पढ़ लेते हैं इसको ऑप्शन के साथ। हो सकता है आप सोचते हो कि जैसे आपके बाबा ने जिंदगी बिताई वैसे ही आपके बाप ने, और शायद वैसे ही आप भी। खाने पहनने का वही ढंग, वही पूजा पाठ, वही अपने देवी देवता, वही नाते रिश्ते, वही आचार विचार, वही अपने पराये, वही उमंगे और मन में घुमड़ती हुई वही पीड़ाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं अपनी शिफ्ट सेकंड के एमसीक्यू की तरफ। हमारा पहला प्रश्न है, वह बात जो जनसाधारण में चलती आ रही है। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या जो बच्चे लेट से जुड़े हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक का बटन दबा दो। तो बताइए क्या आएगा इसका? तो हमारा सही जवाब क्या है? ऑप्शन डी, किंवदंती। जो बात जनसाधारण से चलती आ रही है उसको बोलेंगे किंवदंती। आगे बढ़ते हैं। पानी का बताशा होना, क्या मतलब है इसका? पानी का बताशा होना, बताशा का मतलब यहाँ पर होता है जैसे वो बुलबुला सा हो जाता है ना, तो इसका मतलब है ऑप्शन सी, क्षणभंगुर होना। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान भरना है हमें इसमें। महेश को स्वयं पर भरोसा है, वह किसी की खालिस्तान नहीं करता। तो बताइए किसकी क्या नहीं करता? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, वह किसी की परवाह नहीं करता। आगे देखते हैं। श्वेत का विलोम शब्द होगा, श्वेत का उल्टा क्या होगा इसमें? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, श्याम। श्याम का मतलब यहाँ पर काला है। आगे बढ़ते हैं। प्रतिस्थापित करना है खंड को। हो सकता है तुम ही यह पत्थर फाड़े हो, तो बताइए इसकी जगह हम कौन सा बदलाव कर सकते हैं, बताइए। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, हो सकता है तुम्ही ने यह पत्र फाड़ा हो। आगे बढ़ते हैं। बिजली का समानार्थी शब्द क्या होगा? बिजली का कमेंट करके बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बिजली का ऑप्शन बी, सौदामिनी। बिजली का क्या आएगा? सौदामिनी। आगे बढ़ते हैं। सोहन की बहन धीरे धीरे पुस्तक पढ़ती है। अगर आप लोगों ने नोटिस किया है, जो बच्चे शुरू से जुड़े हुए हैं हमारे साथ, तो कुछ प्रश्न तो वापस ही रिपीट होते आ रहे हैं, काफ़ी प्रश्न हैं। अगर आप लोग ये भी कर लोगे ना तो आपकी ये समझ लो कि 20 में से 18 नंबर लेके आ सकते हो आप। तो बताइए कौन से भाग में त्रुटि है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, कोई त्रुटि नहीं है। आगे बढ़ते हैं। जीके की क्लास 8 बजे, टाइमिंग याद रखना। वह बेचारा जन्म से अंधा है, तो बताइए इसकी जगह क्या लिखेंगे? देखो ये तो शिफ्ट फर्स्ट से आता जा रहा है, तो हमारा सही जवाब क्या है? वह बेचारा ऑप्शन ए जन्मांध। जन्म से अंधे को क्या बोलेंगे? जन्मांध। आगे बढ़ते हैं। वह थोड़ा ही भोजन करता है, ये भी फिर रिपीट है। थोड़ा ही भोजन करना, करने वाला, तो क्या बोलेंगे उसको? ऑप्शन बी अल्पाहारी। थोड़ा बोलने वाला अल्पभाषी, ऐसे है। जो देखा न जा सके, ये भी रिपीटेड है। जो देखा न जा सके, सारे रिपीटेड क्वेश्चन हैं। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी अदृश्य। जिसकी उत्पत्ति सौभागत न हो, बताइए। जिसकी उत्पत्ति सौभागत न हो उसको क्या बोलेंगे? ऑप्शन ए कृत्रिम, कृत्रिम। आगे देखते हैं कौन से भाग में त्रुटि है। तुम्हें इस बात को अच्छी तरह बूझना समझना चाहिए, तो बताइए कौन से भाग में त्रुटि है? बताइए कमेंट करके। वेरी गुड। तो हमारा सही जवाब है बूझना समझना चाहिए, या कौन से भाग में बताइए? बात को। रिक्त स्थान भरना में साहित्य और जीवन का खालिस्तान संबंध है, तो कैसा संबंध है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए अभिन्न संबंध है। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ये वाला भी। आगे देखते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, बताइए। तो हमारा सही जवाब क्या है? ऑप्शन सी स्वामी भक्ति। आगे देखते हैं कौन सा वाक्य शुद्ध है। ये कुछ नया आया है इसमें। कौन सा वाक्य शुद्ध है? मैंने मौसमी को बुलाई, मैंने मौसमी बुलाता हूँ, मैं मौस-, मौसमी बुलाता हूँ, मैं मौसमी को बुलाया, मैंने मौसमी को बुलाया। तो कौन सा ठीक है एकदम? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, मैंने मौसमी को बुलाया। पर्यायवाची शब्द का जोड़ा बताना है हमें, कौन सा ठीक है, चारों में से बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए भोरा अली, ये एकदम ठीक है। कवि कविता, लड़का लड़के, अनुकूल प्रतिकूल, एक इसमें विलोम का है, एक इसमें लिंग का है, एक में भाव है। कवि क्या करता है? कविता लिखता है। शब्द का विलोम चुने। स्वस्थ, स्वस्थ का उल्टा क्या होगा बताइए कमेंट करके।
तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर रुग्ण। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। आगे देखते हैं, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। बताइए चारों में से कौन सा शब्द एकदम ठीक है, ये भी आया हुआ है, बताइए कमेंट करके। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर सुषमा। आगे बढ़ते हैं, पल्ला पकड़ना मुहावरे का सही अर्थ बताइए। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी सहारा लेना। आगे बढ़ते हैं, सादा जीवन खालिस्तान विचार ही जीवन का मूल मंत्र होना चाहिए। तो कमेंट करके बताओ क्या होना चाहिए। वेरी गुड, सादा जीवन उच्च विचार। आगे बढ़ते हैं, गद्यांश को पढ़ते हैं। भावना की अतिशयता जिस प्रकार अंधविश्वास को उत्पन्न करती है, बुद्धि की खालिस्तान ठीक उसी प्रकार मनुष्य को दानव बना देती है। और आज हम जिस युग में जी रहे हैं वह सचमुच ही खालिस्तान बर्बरता का युग है। जीवन के सारे खालिस्तान उलट पुलट गए हैं और मनुष्य का यह भूल और मनुष्य यह भूल गया है कि उसका खालिस्तान केवल अपने आप को ही जिलाना नहीं, बल्कि समस्त मानव जीवन को जीवित रखने में खालिस्तान होना चाहिए। तो पहली लाइन पढ़ते हैं। मानव की अतिशयता जिस प्रकार अंधविश्वास को उत्पन्न करती है, बुद्धि की ठीक, तो बुद्धि की क्या, हीनता, न्यूनता, महानता, अतिशयता। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन फोर। तो बुद्धि की अतिशयता क्या करती है? बुद्धि की अतिशयता ठीक उसी प्रकार मनुष्य को दानव बना देती है। और आज हम जिस युग में जी रहे हैं वह सचमुच ही खालिस्तान, तो क्या है? लक्ष्य, मूल्य, अधिकार, सॉरी ये आएगा भौतिक, मानसिक, शारीरिक, बौद्धिक। तो क्या आएगा? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर बौद्धिक। वह सचमुच ही बौद्धिक बर्बरता का युग है। जीवन के सारे खालिस्तान उलट पुलट गए हैं। तो जीवन के क्या, तो क्या आएगा चारों में से? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, जीवन के सारे मूल्य उलट पुलट गए हैं। और मनुष्य यह भूल गया है कि उसका खालिस्तान केवल, तो क्या भूल गया मनुष्य? उसका हित, कार्य, धर्म या अधिकार। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, उसका धर्म।
केवल अपने आप को ही जिलाना नहीं, जीवाना आएगा यहाँ पर। केवल अपने आप को ही जीवाना नहीं बल्कि समस्त मानव समाज को जीवित रखने में खालिस्तान होना है। तो क्या आएगा ये इसके साथ? बाधक, सहायक, प्रवर्तक, उनायक। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, सहायक होना है। चलिए अब बढ़ते हैं अपनी सिर्फ थर्ड के एमसीक्यू की तरफ। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और लाइक का बटन दबा दो। व्हाट्सएप नंबर सभी ने लिख लिए ना, eight nine three zero two one double three two five, सभी सेव कर लो। कौन से भाग में त्रुटि हमें ये बताना है। विवेकानंद का देश सदा आभारी रहेगा, कोई त्रुटि नहीं, बताइए है या नहीं है, कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन फोर और भाग ए, विवेकानंद को विक या इस भाग में त्रुटि है, पर आएगा, का की जगह क्या आएगा? पर। विवेकानंद पर देश सदा आभारी रहेगा। कौन से भाग में त्रुटि है या बदलाव की आवश्यकता है ये बताना में। मुझे टमाटर का गर्म सूप पीना बहुत अच्छा लगता है। ये तो बिहारी भाषा आ गई। यहाँ पर कौन कौन बिहार से बताइए, यूपी बिहार से अच्छा लगता है, बताइए कौन से भाग में है त्रुटि? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, मुझे टमाटर का गर्म सूप पीना बहुत अच्छा लगता है। आगे बढ़ते हैं। जो स्त्री विद्वान हो, बताइए जो स्त्री विद्वान हो क्या आएगा उसका? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, विदुषी। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान भरना में मैंने एक गाय और एक भैंस खालिस्तान, तो क्या हुआ? मैंने एक गाय, किसान परिवार से है लगता है कोई, तो मैंने एक गाय और एक भैंस खरीदी, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है, चारों में से कौन सा शब्द एकदम ठीक है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, निष्पक्ष। आगे बढ़ते हैं। भीगी बिल्ली बनना, बताइए बताइए भीगी बिल्ली, तो इसका मतलब है ऑप्शन ए, सहम जाना। जब आप कोई गलती करते हो तो भीगी बिल्ली बनते हो ना, सहम जाना। आगे बढ़ते हैं। बाढ़ झोंकना, बाढ़ झोंकना इसका मतलब क्या है? जल्दी से बताओ। इसका मतलब होता है ऑप्शन थ्री, व्यर्थ समय खोना। तो आपको बाढ़ नहीं झोंकना, आप लोगों को भी जीडी का एग्जाम एकदम नज़दीक है, तो आपको बिल्कुल भी समय व्यर्थ नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं। पोषक का विलोम शब्द होगा, बताइए पोषक का क्या होगा विलोम शब्द? तो पोषक का उल्टा है ऑप्शन थ्री, शोषक। आगे बढ़ते हैं। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द चारों में से कौन सा है? कमेंट करके बताओ। हमारा सही जवाब है, बताइए। वेरी गुड, ऑप्शन थ्री, दुष्कर। आदान का क्या होगा? तो आदान का है ऑप्शन बी, प्रदान। आगे देखते हैं। रिक्त स्थान भरना में दो दिन से खालिस्तान में ठंडक है, तो बताइए क्या होगा इसका? तो हमारा सही जवाब है दो दिन से मौसम में ठंडक है। आगे देखते हैं। इस लोक से संबंधित एक शब्द चुनिए इसके लिए। इस लोक से संबंधित क्या होगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन डी, लौकिक। आगे देखते हैं। बिजली का समानार्थी शब्द अभी आया था थोड़ी देर पहले, वो ऑप्शन है इसमें, वो तो नहीं है, लेकिन कुछ मिलता जुलता जरूर है, तो क्या आएगा जल्दी से बताओ। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, बिजली का होगा दामिनी। उसमें था सौदामिनी, यहाँ पर आ गया दामिनी। आगे बढ़ते हैं। आकाश का, आकाश का समानार्थी शब्द क्या होगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन डी, अंबर। आगे देखते हैं। कौन से भाग में त्रुटि हमें वो बताना है। कोई किसी को खाली, सॉरी, कोई किसी को सिखाता नहीं कि ऐसी उच्चारण करो, बताइए कौन से भाग में त्रुटि है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी भाग तीन। ऐसे नहीं आएगा, ऐसे उच्चारण करो, ऐसे आएगा। आगे देखते हैं। दस आदमियों ने नाव से नदी को पार किया, कोई त्रुटि नहीं, बताइए तो क्या आएगा? इसका मतलब है ऑप्शन थ्री, कोई त्रुटि नहीं है इसमें। आगे बढ़ते हैं। भाइयों के झगड़े का हेतु क्या हो सकता है? तो बताइए क्या आएगा इसका?
हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, हेतु की जगह भाइयों के झगड़े का कारण क्या हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। हमारी संस्कृति में गुरु और शिष्य का संबंध बहुत सुंदर और मधुर हुआ करती थी। तो बताइए इसकी जगह क्या आएगा, इसको एकदम ठीक करके लिखो। हमारा सही जवाब है, बताइए, हमारी संस्कृति में गुरु और शिष्य का संबंध बहुत सुंदर और मधुर हुआ करता था, ऑप्शन थ्री। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान भरना में परीक्षा की खालिस्तान बदलनी चाहिए, तो क्या बदलनी चाहिए? तो आएगा ऑप्शन बी, प्रणाली बदलनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। जो पुरुष लोहे की तरह बलिष्ठ हो, बलिष्ठ है, उसको क्या बोलेंगे? जो पुरुष लोहे की तरह बलिष्ठ है उसको बोलेंगे ऑप्शन फोर, लौह पुरुष। आगे बढ़ते हैं, गद्यांश को पढ़ते हैं हम। वायु प्रदूषण सबसे बड़ा खालिस्तान है। यह मानव जीवन की खालिस्तान से जुड़ा है। कल कारखाने की खालिस्तान, हलवाइयों की भट्टियाँ, रात दिन दौड़ भाग कर रही गाड़ियों, घंटों से जलने वाली अंगीठियाँ आदि अपने खालिस्तान तत्वों से पूरे वायुमंडल को खालिस्तान कर देते हैं। ऑप्शन के साथ पढ़ते हैं। वायु प्रदूषण सबसे बड़ा खालिस्तान की है, तो क्या है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, सबसे बड़ा खतरा है। यह मानव जीवन की खालिस्तान से जुड़ा है, तो किससे जुड़ा है मानव जीवन की? जिंदगी, शरीर, क्रियाकलाप, वक्त। तो हमारा सही जवाब है यह मानव जीवन की जिंदगी से जुड़ा है। आगे बढ़ते हैं। कल कारखाने की खालिस्तानी, तो कल कारखाने में क्या होते हैं? संपदाएं, चिमनियाँ, गाड़ियाँ, यंत्र। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, कल कारखाने की चिमनियाँ, हलवाइयों की भट्टियाँ, रात दिन दौड़ भाग कर रही गाड़ियों, घंटों से जलने वाली अंगीठियाँ आदि अपने खालिस्तान तत्वों से पूरे, तो किससे? ऑप्शन देखते हैं कौन सा आएगा चारों में से। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन डी, विषाक्त। विषाक्त तत्व, सॉरी, विषाक्त तत्वों से पूरे वायुमंडल को खालिस्तान कर देते हैं। तो पूरे वायुमंडल को क्या कर देते हैं? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, दूषित कर देते हैं। दोस्तों, ये थी हमारी आज की क्लास। कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for everyone, bye bye, take care.